Hey everyone, we hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सेफ होंगे। गाइस, लास्ट लेक्चर में हमने आप लोगों से डिस्कस किया था अगर गलती मिल रही है ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद, और वो कौन सी एरर है, डबल साइडेड एरर। तो वहां तक हमने सारे कॉन्सेप्ट आप लोगों से डिस्कस कर लिए हैं। I hope आप लोगों को वहां तक अच्छे से समझ आया होगा। आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर आप लोगों के लिए लेकर आए हैं, जिसके अंदर केवल हम उन RectificationEntries के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जो आपके एग्जाम में 100% आएगी ही आएगी। तो आज का lecture very important for you, आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है, एंड तक देखना है। एंड में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज भी करवाने वाला हूं, तो आपको पूरे लेक्चर में बने रहना है और ध्यान से समझना है ताकि एग्जाम में आपकी कोई गलती ना हो। तो चलिए गाइस, स्टार्ट कर रहे हैं आज का लेक्चर, लेट्स स्टार्ट। तो देखिए, हम आप लोगों के साथ क्या ले रहे हैं, कुछ ट्रांजेक्शन्स, उनको ध्यान से समझना है, उनसे रिलेटेड और भी ट्रांजेक्शन्स के बारे में बात करेंगे ताकि आपको सारी क्लियर हो जाए और एग्जाम में आपका सही हो। देखिए, सबसे पहली हम बात करें, देखिए credit purchase from B, B से खरीदा है 1000 का, were posted to the debit of B's account. हमने बी के account में डेबिट कर दिया। वर्ड आया पोस्टेड। पहली बात तो यहां पर आपको क्लियर होनी चाहिए, पोस्टेड का मतलब क्या होता है, लेजर में हम डालते हुए उसमें गलती हुई है। तो इसकी देखिए, अगर मैं करेक्ट बात करूं कि करेक्ट एंट्री क्या होनी चाहिए, that would be purchase account debit, purchase account debit, ठीक है गाइस, 1000 टू बी कितना हो गया 1000, ठीक है, ये करेक्ट एंट्री है जो होनी चाहिए। अब गलती क्या हुई है पोस्टिंग में, इसका मतलब, और वो कह रहा है कि बी के account को डेबिट किया, इसका मतलब परचेज को तो हमने डेबिट सही किया, मतलब अगर हमने यहां पर ट्रायल बैलेंस बनाया होगा तो हमने यहां पर परचेज जो है 1000 से डेबिट किया होगा, परचेज को तो सही किया हुआ है, लेकिन हमने बी को भी क्या कर दिया है, डेबिट कर दिया है। तो इसका मतलब यहां पर बी को भी 1000 से क्या कर दिया है, डेबिट। अब बताइए क्या यहां सस्पेंस खुला होगा या नहीं खुला होगा? बिल्कुल खुला होगा। तो यहां पर सस्पेंस खुला होगा कितने से, 2000 से, ठीक है गाइस। तो अब इसको हमें रेक्टिफाई करना है, सही करना है, तो सस्पेंस खत्म होगा। मैंने बताया भी था लास्ट लेक्चर्स में, सस्पेंस क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर डेबिट, सस्पेंस क्रेडिट हो रहा है क्योंकि क्रेडिट बैलेंस है, सस्पेंस account डेबिट क्योंकि खत्म हो रहा है वो 2000 से। अब देखो बी डेबिट किया है, एक बार तो नलीफाई करने के लिए क्रेडिट करना पड़ेगा 1000 से, एक बार वो एक्चुअल में होना चाहिए, तो 2 में यहां पर क्या हो जाएगा, बी, बीज account कितना हो जाएगा, that would be 2000। I hope ये आपको एंट्री समझ आई होगी। अब इससे रिलेटेड अगर मैं बात करूं, ध्यान से समझना, अगर हमारी कोई भी, देखिए मैं बात कर रहा हूं कोई भी परचेज हो रही है या सेल हो रही है या परचेज रिटर्न हो रही है या सेल रिटर्न, ध्यान से समझना गाइस, और वो किस पर हो रही है गाइस, क्रेडिट पर, ठीक है। और हमने जो पर्सन है, देखिए गाइस, पर्सन, पर्सन के account को गलत क्या कर दिया है, पोस्ट कर दिया है। मतलब हमने डेबिट करना चाहिए था लेकिन कर दिया है क्रेडिट, ठीक है, हमें करना चाहिए था क्रेडिट, हमने कर दिया है डेबिट। तो उस केस में सस्पेंस ओपन होगा और जैसे मैंने आपको बताया है उस केस में सस्पेंस होगा तो आपको सस्पेंस के थ्रू आपको एंट्री करनी पड़ेगी। जैसे मैंने अभी आपको करके दिखाई है वैसे आप करोगे और आपकी ये ट्रांजैक्शन बिल्कुल सही हो जाएगी। I hope ये वाली ट्रांजैक्शन आपको अच्छे से क्लियर हुई होगी। इसके बाद देखिए सेकंड ट्रांजैक्शन है हमारे पास, क्रेडिट सेल टू राम। आपने राम को सेल किया कितने का, 1000, ठीक है, is credited to Rohan's account. पिछले में क्या हुआ, account तो उसी का ही था लेकिन हमने डेबिट की जगह क्रेडिट कर दिया या क्रेडिट की जगह डेबिट कर दिया। अब क्या हुआ, हमने करना था राम को, कर दिया रोहन के account में, किसी और के account में हमने डाल दिया। तो यहां क्या हुआ, देखो एंट्री होनी क्या चाहिए, देखिए करेक्ट एंट्री क्या बनती है, क्रेडिट सेल किया राम को तो entry would be Ram debit to sale, यही होती है, ठीक है, कितना 1000। अब is credited to Rohan's account, अब यहां पर रोहन के account में, और आपको पता है ध्यान से समझना, रोहन का account कहां बनता है, लेजर में, इसका मतलब पोस्टिंग में गलती हुई है, इसका मतलब सेल तो हमारी सही हुई है, सेल हमारी सही हुई है, ये बात आपको ध्यान रखनी है क्योंकि पोस्टिंग में गलती हुई है, एक account में गलती हुई होगी। तो यहां से अल्टीमेटली ट्रायल बैलेंस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, देखिए ट्रायल बैलेंस जब हम बनाएंगे तो सेल तो क्रेडिट सही हुआ है 1000 से, और हमने रोहन के account को भी क्या कर दिया, क्रेडिट कर दिया, तो यहां पर रोहन हो गया क्रेडिट कितने से, 1000। अब बताओ क्या यहां सस्पेंस खुला होगा या नहीं खुला होगा, बिल्कुल खुला होगा। कहां खुला होगा, डेबिट में, तो यहां पर सस्पेंस आ जाएगा 2000। ठीक है गाइस, अब हमें इसको क्या करना है, रेक्टिफाई करना है। तो हम कैसे करेंगे, सस्पेंस डेबिट हुआ है, सस्पेंस को क्या करेंगे, क्रेडिट, तो सस्पेंस क्रेडिट हो जाएगा। ठीक है गाइस, तो entry would be to suspense, कितने से, 2000। ऑल राइट गाइस, अब रोहन बताओ सही हुआ है या गलत, भैया ये तो गलत हुआ है, तो रोहन क्या हो जाएगा, डेबिट कितने से, 1000। ये हमने इसको सही कर दिया, ये भी खत्म हो गया, ये भी खत्म हो गया। अब होना क्या चाहिए था, राम, राम को हमने नहीं किया तो राम भी क्या हो जाएगा, debit. Alright guys, that would be 1000। I hope ये बात भी आपको समझ आई होगी। तो अल्टीमेटली क्या हुआ, ध्यान से समझना, ये कॉन्सेप्ट क्या हुआ कि आपने क्या किया, परचेज किया, सेल किया, परचेज रिटर्न किया या सेल रिटर्न, कुछ भी किया क्रेडिट पर, ठीक है, क्रेडिट पर, अगेन क्रेडिट पर किया, तो उस केस में आपने क्या किया, उस जैसे purchase sale, purchase return, sale return, उनके account में तो सही गया, लेकिन जो पर्सन है, पर्सन है उसके account में जाने की बजाय हमने अदर पर्सन के account को पर्सन के account को क्या कर दिया है, डेबिट या क्रेडिट कर दिया, लेकिन वो डेबिट और क्रेडिट भी क्या हुआ है, होना चाहिए था वो डेबिट कर दिया है क्रेडिट, होना चाहिए था वो क्रेडिट कर दिया है डेबिट। जैसे राम डेबिट होना चाहिए था लेकिन रोहन को क्रेडिट कर दिया है। अगर हमने पर्सन, जिस पर्सन के account में जाना चाहिए था उसमें हुआ नहीं है, अदर पर्सन में कर दिया है, और वो भी हमने क्या किया है, रॉन्ग साइड पर, रॉन्ग साइड पर दिखाया, तो उसमें डेफिनेटली हमारा क्या खुला होगा, सस्पेंस account खुला होगा। ठीक है गाइस, सस्पेंस account खुला होगा, तो हमें जो एंट्री करनी पड़ेगी वो सस्पेंस account के थ्रू करनी पड़ेगी। I hope ये बात भी आपको समझ आई होगी। अब आप इजीली इससे रिलेटेड सारी ट्रांजैक्शंस कर पाओगे। अब देखिए हमारे पास नेक्स्ट थर्ड आ रही है, देखिए आपके सामने थर्ड है, that is purchase return to Shyam. Shyam से श्याम को हमने क्या किया, परचेज रिटर्न किया, डेबिटेड टू श्याम account, हमने डेबिट कर दिया श्याम को। अब ध्यान से समझना, होना क्या चाहिए था, करेक्ट एंट्री, सही entry, Shyam debit, S H Y A M, देखो ये श्याम है, ये श्याम एस एच ए एम है, श्याम डेबिट कितना 5000, टू में परचेज रिटर्न, यही होती है एंट्री 5000। लेकिन हमने गलती क्या कर दी, हमने debited to Shyam account, again account word use हुआ है तो लेजर मतलब पोस्टिंग में गलती हुई है, तो श्याम को भी हमने क्या कर दिया डेबिट। हमने इसका मतलब गाइस देखो परचेज रिटर्न को तो सही किया, अगर मैं इसका ट्रायल बैलेंस में इफेक्ट दिखाऊं, ये सारी गलती आपको कब मिल रही है गाइस, ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद। तो यहां पर ट्रायल बैलेंस में आपने क्या परचेज रिटर्न सही किया? यस बिल्कुल सही किया, परचेज रिटर्न आपने क्रेडिट में दिखाया है 5000 और आपने शाम की जगह डेबिट किया है शाम को, एस एच ए एम, कितना 5000। अब बताओ क्या यहां सस्पेंस खुला होगा या नहीं खुला होगा? नहीं खुला होगा, क्योंकि आपने अलग account में तो किया है, पोस्ट अलग account किसी और के account में कर दिया, लेकिन आपने साइड सही लिखी है, तो यहां सस्पेंस नहीं खुला होगा। तो आप यहां पर सस्पेंस के थ्रू एंट्री नहीं करोगे तो अल्टीमेटली क्या एंट्री होगी गाइस, आपने शाम गलत किया है, ये गलत किया है, तो आप एंट्री क्या करोगे, शाम, ये जो शाम है इसको क्रेडिट करोगे क्योंकि ये गलत हुआ है, S H A M 5000, ठीक है। और होना चाहिए, देखो परचेज रिटर्न, परचेज रिटर्न तो सही हुआ है, ये आपने सही कर दिया, ये ठीक हो गई, ये रह गया, ये इसको हमें डेबिट करना है, तो Shyam S H Y A M, Shyam account debit, Shyam account debit कितना हो जाएगा 5000। अगेन नाम के साथ गाइस आप account यूज कर भी सकते हो और नहीं भी, वो मैंडेटरी नहीं है, मतलब नेसेसरी भी नहीं है। आप ये बोलो कि होगा ही नहीं, ऐसा भी नहीं है, आपकी मर्जी, आप करना चाहो कर सकते हो, ना करना चाहो ना भी करो। चलिए गाइस आगे चलते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, यहां पर क्या, क्या आपको क्लियर हुआ? देखिए गाइस, तो यहां पर मैं कंक्लूड कर रहा हूं कि अगर आप क्या कर रहे हो, सेल कर रहे हो, परचेज कर रहे हो, सेल रिटर्न कर रहे हो या परचेज रिटर्न कर रहे हो, ठीक है, किस पर, क्रेडिट पर, और पोस्टिंग के समय Sale purchase, sale return, purchase return, इनमें तो सही गया इनके account में, लेकिन जो पर्सन के account में, जिस पर्सन का account है उसमें सही गया नहीं है। मतलब वो कहाँ गया, अदर पर्सन के account में गया है, किसी और को हमने कर दिया डेबिट या क्रेडिट, लेकिन साइड जो है आपकी वो क्या है, डेबिट है तो डेबिट में ही गया है, लेकिन अदर पर्सन में गया, साइड आपकी क्या है, करेक्ट है, तो उस केस में आपका सस्पेंस खुला नहीं होगा, खुला नहीं होगा तो आपको सस्पेंस से इसकी एंट्री करने की जरूरत नहीं है। I hope ये भी बात आपको समझ आई होगी। इसके बाद देखिए नेक्स्ट है हमारे पास फोर्थ वन। देखिए फोर्थ वन क्या कह रहा है, क्रेडिट परचेज फ्रॉम एम, कितने का, 15,000, रिकॉर्डेड इन सेल्स बुक, बहुत इंपॉर्टेंट है, अब ध्यान से समझना। हमने रिकॉर्ड, यहां पर अब वर्ड, वर्ड यूज हो रहा है रिकॉर्ड, अब बात आ रही है रिकॉर्ड, रिकॉर्ड का मतलब होता है जर्नल एंट्री या सब्सिडरी बुक में रिकॉर्डिंग की गलती है, ठीक है। हमें एंट्री करनी क्या चाहिए थी, देखो हमने क्रेडिट परचेज किया किससे, एम से, तो परचेज account डेबिट कितना, 15,000 टू एम, ये करेक्ट एंट्री है 15,000, ठीक है, ये करेक्ट एंट्री है। और हमने कर क्या दिया, रॉन्ग एंट्री, क्योंकि हमने कहां, कहां गलती की है, ये हमने रिकॉर्डिंग के समय गलती की है, तो रिकॉर्डिंग में ही हमने सेल बुक में, जब भी आप ध्यान रखिए, जब भी बुक की बात होगी तो इसका मतलब सेल बुक में अगर की गई है, परचेज बुक में, परचेज रिटर्न, सेल रिटर्न, किसी भी बुक में, तो इसका मतलब वो पूरी की पूरी एंट्री क्या की, की होगी, गलत आपने की होगी। इसका मतलब कहने का, क्योंकि जर्नल में पूरी की पूरी एंट्री आपकी गलत हुई होगी अगर आगे कुछ बोला नहीं गया है, यहीं तक बोल दिया गया, इसका मतलब सेल बुक में क्या होती है, आपको पता है उधार पर सेल होती है, तो आपने एंट्री क्या कर दी होगी, एम डेबिट टू सेल, आपने ये एंट्री कर दी होगी, पूरी की पूरी आपने एंट्री गलत की होगी, ठीक है गाइस। अब मुझे ये बताइए गाइस, बहुत ध्यान से, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ये आपने एंट्री की है, अब ट्रायल बैलेंस बना होगा, मैं यहां ट्रायल बैलेंस बना, देखो ट्रायल बैलेंस, तो एम को डेबिट किया होगा कितने से, 15,000 से, यस और नो, और सेल को आपने क्या किया होगा, क्रेडिट 15,000 से, ठीक है। क्या यहां सस्पेंस खुला होगा या नहीं खुला होगा, नहीं खुला होगा, तो यहां आपको सस्पेंस से एंट्री करने की जरूरत नहीं है। तो एंट्री क्या होगी गाइस, देखो ये आपकी गलती है, इसको आप रिवर्स करोगे जैसा हमने पहले भी प्रोसीड में बात की है, तो आप इसको सही करोगे, ठीक है। तो एंट्री वुड बी, इसकी क्या करोगे, करेक्ट एंट्री, सेल डेबिट हो जाएगा, सेल डेबिट टू एम, है ना, ये, ये आप इसको रिवर्स कर रहे हो जैसा हमने पहले बात भी की थी, और होनी चाहिए purchase account debit to M, that would be 15,000 and 15,000, और इसका आप कंबाइंड इफेक्ट शो करोगे, that would be कितना आ जाएगा, Purchase account debit, purchase account हमारा क्या हो जाएगा, डेबिट पंद्रह हजार, सेल्स account डेबिट कितना हो जाएगा पंद्रह हजार, और टू में एम दैट वुड बी कितना हो जाएगा थर्टी थाउजेंड। ठीक है गाइस, ये पंद्रह हजार ही है तो ये हो जाएगा thirty thousand. That would be your rectification entry. तो इसको अगर हम कंक्लूड करें, देखिए अगर हम बात करें, अब हम बात कर रहे हैं बुक की गाइस, पहले हम account की बात कर रहे थे, अब बुक, मतलब कोई भी परचेज बुक है, सेल बुक है, परचेज रिटर्न बुक है या सेल्स रिटर्न बुक है, ठीक है। हमने क्या किया, एक बुक की परचेज में डालने की बजाय सेल में डाल दिया, या सेल से सेल में डालने की बजाय परचेज में डाल दिया। तो हमने क्या किया, अदर बुक में, किसी अदर बुक में डाल दिया है, तो उस केस में अगर कुछ और नहीं बोला गया तो वहां पर दोनों साइड पर एक ही जैसा अमाउंट गया होगा और डेबिट भी हुआ होगा और क्रेडिट भी होगा, तो वहां पर सस्पेंस खुलेगा नहीं। और जैसा मैंने ऊपर बताया उस तरीके से आप उसकी रेक्टिफिकेशन एंट्री क्या कर दोगे, पास कर दोगे। I hope ये बात भी आपको समझ आई होगी। इससे रिलेटेड नेक्स्ट है, बहुत ध्यान से समझना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए goods return by A ten thousand, return किया है किसने, ए ने, कितने का टेन थाउजेंड, वो recorded in purchase return book. आपने परचेज रिटर्न बुक में, भैया ये तो वैसे ही है बिल्कुल बिल्कुल, बट आगे अब लिखा हुआ है but correctly posted in A's account, लेकिन जब पोस्ट करा तो ए के account में हमने सही किया है, ठीक है। तो देखो goods return by A, A ने रिटर्न किया, that is sales return. Correct entry बताओ, करेक्ट, करेक्ट एंट्री जल्दी से बताइए, ये एंट्री क्या होनी चाहिए, sale return debit, account debit कितना टेन थाउजेंड, टू में ए कितना, that would be ten thousand, A's account आ जाएगा। लेकिन आपने क्या किया, आपने इसको परचेज रिटर्न बुक में डाल दिया, रॉन्ग एंट्री। देखो परचेज रिटर्न बुक की एंट्री, परचेज रिटर्न बुक में फिर आप किस तरीके से दिखाते हो, A's debit to purchase return कितना पंद्रह हजार, पंद्रह हजार, अभी खत्म नहीं हुआ है, ध्यान से सुनना, सॉरी टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड and ten thousand, ठीक है। वो कह रहे हैं लेकिन ए को हमने सही पोस्ट किया है, मींस हम जब क्या करें, हम ट्रायल बैलेंस बना रहे हैं तो हमने परचेज रिटर्न को तो क्रेडिट किया ही किया है टेन थाउजेंड, हमने ए को डेबिट करने की बजाय ए को भी क्या कर दिया है, क्रेडिट कर दिया है, कितने से, टेन थाउजेंड। यस और नो, बिल्कुल। तो यहां बताओ परचेज रिटर्न भी क्रेडिट हुआ, ए भी क्रेडिट, क्या सस्पेंस खुलेगा या नहीं खुलेगा? बिल्कुल खुलेगा। तो यहां पर सस्पेंस आपका डेबिट होगा कितने से, ट्वेंटी थाउजेंड से। ऑलराइट गाइस, I hope ये बात आपको समझ आई होगी। अब इसको आपको सही करना है, ये होनी चाहिए। अब इसके साथ मैच करो, क्या ए ए सही हुआ है, यस और नो? यस। तो ये कुछ करने की आपको जरूरत नहीं है। परचेज रिटर्न होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, तो परचेज रिटर्न क्या हुआ है, क्रेडिट, तो इसको हम डेबिट करेंगे। अब रेक्टिफिकेशन एंट्री है guys, that would be purchase return account debit, कितना हो जाएगा टेन थाउजेंड, ठीक है, ये भी आपका सही हो गया। सस्पेंस क्रेडिट हुआ, डेबिट हुआ, इसको खत्म करने के लिए क्रेडिट करेंगे। टू में suspense that would be 20,000, ये भी खत्म हो गया। ये होना चाहिए, हुआ नहीं है तो ये कर देंगे। सेल रिटर्न account डेबिट कितना हो जाएगा, 10,000, that would be your rectification entry. I hope ये बात आपको समझ आई होगी। इसके बाद तो इससे रिलेटेड आप कॉन्सेप्ट क्या लेकर आओगे, देखिए हम बात कर रहे हैं बुक्स की, देखिए बुक्स की कि अगर purchase sales, purchase return book और सेल्स रिटर्न बुक, ठीक है, इनमें आपने क्या की, रिकॉर्डिंग, रिकॉर्डिंग की, ठीक है, लेकिन आपने रिकॉर्डिंग कर दी अदर बुक में, किसी अदर बुक में, लेकिन जो पर्सनल account है, उसका जो पर्सनल account है वो पर्सनल account उसकी जो पोस्टिंग हुई है, उसकी जो पोस्टिंग हुई है वो उसके सही account में और सही साइड पर हुई है, तो डेफिनेटली यहां पर आपका क्या खुलेगा, सस्पेंस account ओपन होगा और आपको सस्पेंस के थ्रू क्या पास करनी पड़ेगी, इसकी रेक्टिफिकेशन एंट्री पास करनी पड़ेगी। I hope यहां तक आप लोगों को अच्छे से आया होगा। बाकी के बारे में we are going to discuss in next lecture, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें, और ला, अगले लेक्चर में हम चीजों को खत्म कर देंगे और आपका RectificationofErrors अच्छे से आपका कंप्लीट हो जाएगा। Thank you so much for watching this video.